हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ sabut pyajkisabji, वो भी दही की ग्रेवी में। ये sabut pyajkisabji दही की ग्रेवी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और आप देख सकते हैं प्याज के अंदर अंदर तक ग्रेवी एकदम अच्छे से घुल मिल गई है। बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने साबुत प्याज ले लिए हैं 300 ग्राम के जितने। ये छोटे-छोटे साइज़ के प्याज हैं। इस तरह से अगर आपके पास छोटे साइज़ के प्याज ना हो तो अगर बड़ा साइज़ है तो आप उसके दो टुकड़े कर सकते हैं। मैंने इन छोटे प्याज को अच्छे से वॉश कर लिया है और इनका छिलका छील लिया है। अब हम इनको इस तरह से ऊपर से कट लगा देंगे। ये देखिए, पूरा नहीं काटना है, बस इस तरह से एक कट इस तरह से लगा देंगे, जैसे हम कोई चीज़ भरने के लिए लगाते हैं ना, उसी तरह से। इसी तरह से हम ये सारे कट लगा के मैंने प्याज़ों को रेडी कर लिया है। आपको इनका छिलका छीलने के बाद एक बार धो भी लेना है। साथ ही मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, तीन हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और तीन चार कलियाँ लहसुन की ली हैं, जिन्हें हम मिक्सी में डाल के पेस्ट बना लेंगे। अब गैस पे एक कढ़ाई रख देंगे गर्म होने के लिए। उसमें डाल देंगे हम दो बड़े चम्मच के जितना तेल। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सरसों के तेल को एक बार अच्छे से धुआंधार गर्म हो जाने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। जब तेल हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच यहाँ पे मैंने सौंफ डाली है। सौंफ आप इसमें ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के जितना कलौंजी, जिसे मंगरेला भी बोलते हैं। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के जितना सरसों, यहाँ पे मैं काली सरसों यूज़ कर रही हूँ। और साथ ही इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच के जितनी हींग। अब सारे मसालों को कुछ सेकंड के लिए हमें लो फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इसमें सौंफ का पाउडर भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास साबुत सौंफ है तो साबुत सौंफ डाल दें, इसी समय पाउडर है तो बाकी मसालों के साथ डाल दें। अब एक प्याज को मैंने इस तरह से बारीक कट करके ले लिया है, ये डाल देंगे इसमें। अब हमें प्याज को तब तक भून लेना है जब तक प्याज हल्के से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और जब तक इनका हल्का सा कलर भी चेंज नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे प्याज हल्के से गल भी गए हैं और इनका कलर भी हल्का सा गोल्डन हो गया है। इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आता है। साथ ही आधा चम्मच मैं यहाँ तीखी वाली लाल मिर्च डाल रही हूँ और एक से डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ धनिया जीरा पाउडर डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे। अगर आप सौंफ का पाउडर डाल रहे हैं तो इसी स्टेज पर डाल लें। साथ ही दो से तीन टेबलस्पून के जितना पानी डाल लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले जलेंगे नहीं और अच्छे से भुन भी जाएँगे। हम मसालों को हमें तब तक भून लेना है जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे ऑयल सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पे जो मैंने टमाटर की पेस्ट बनाया था, अदरक लहसुन प्याज टमाटर का, वो डाल देंगे।
साथ ही नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन टमाटरों को हमें तब तक पका लेना है जब तक इनमें से ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट नहीं हो जाता है और इसमें जितना ये पानी है ना वो भी सारा सूख नहीं जाता है। आप चाहें तो इसे खुला भी पका सकते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ पे इसको ढक के पका रही हूँ। तो अब इसे ढक देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकने देंगे। तो यहाँ पे छः सात मिनट हो गए हैं टमाटर को पकते हुए और आप देख सकते हैं इसमें से तेल सारा सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। सरफेस पे पूरा तेल आ गया है तो इसका मतलब ये मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। लेकिन अभी इसमें हल्का सा मॉइस्चर दिखाई दे रहा है तो दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे हम इसको इस तरह से चला लेंगे। अब यहाँ पे ये मसाला हमारा रेडी हो गया है, मैंने दो मिनट के लिए इसको चला लिया था। अब हम फ्लेम को एकदम लो कर देंगे क्योंकि अभी हमें इसमें दही ऐड करना है। तो दही डालने से पहले फ्लेम को एकदम लो कर लें। यहाँ पे मैंने एक कप दही लिया है और उसको मैंने अच्छे से फेंट के लिया है। दही को आपको फेंट के लेना है, नहीं तो इसकी ग्रेवी अच्छी नहीं बनेगी। अब दही डालने के बाद आप इसको लगातार चलाते रहें और फ्लेम को एकदम लो रखें। लगातार चलाना है एक ही डायरेक्शन में जब तक इस ग्रेवी में एक अच्छा सा बॉईल नहीं आ जाता है। तो यहाँ पे ग्रेवी में एक बॉईल आ गया है। अब हम इसे लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह पकने देंगे जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट नहीं हो जाता है और इस दही जो है वो अच्छे से पक नहीं जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेवी अच्छे से पक गई है, इसमें से ऑयल सारा सेपरेट हो गया है। इस तरह से जब दही अच्छे से पक जाएगा तब तक के लिए हमें इसको पका लेना है। देख सकते हैं आप इसमें से ऑयल सारा सेपरेट हो गया है और दही जो हमने डाला था वो बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे एक से डेढ़ कप टोटल पानी डाल रही हूँ। आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो आप उतना पानी डालें। अगर आपको सब्ज़ी ज़्यादा पतली पसंद नहीं है या आप सब्ज़ी को गाढ़ी रखना चाहते हैं तो सिर्फ एक कप पानी भी सफिशेंट है। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ी सी लटपट टाइप की सब्ज़ी बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप टोटल पानी डाला है। पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस ग्रेवी में एक बॉईल आ जाने देंगे। जब ग्रेवी में इस तरह से बॉईल आने लग जाएगा तब हमने जो प्याज में कट लगा के रखे थे ये डाल देंगे इसमें। प्याज को अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे। अब हम इसे ढक के पका लेना है कम से कम 10 मिनट के लिए, या फिर जब तक प्याज जो है वो अच्छे से गल नहीं जाते हैं। तो हम इसे ढक देंगे और 10 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी को 10 मिनट के लिए पका लिया है लो फ्लेम पे और आप देख सकते हैं हमारे सारे प्याज कितने खिल गए हैं। हमने जो कट लगाए थे ना वो सारे कट एकदम खिले खिले हो गए हैं और आप देख सकते हैं जो ग्रेवी है वो प्याज के अंदर अंदर तक एकदम अच्छे से भर गई है। फ्रेंड्स, आप एक बार इस दही वाली ग्रेवी की pyajkisabji को ना ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ऊपर से थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी डाल देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल के अच्छे से दोनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं ग्रेवी एकदम परफेक्ट बनी है, ना बहुत ज़्यादा गीली है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। अगर आप इसको थोड़ा और सूखा रखना चाहते हैं तो आप पानी इसमें कम भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन इस तरह की जो सब्ज़ी होती है ना, वो रोटी और चावल दोनों के साथ खाई जाती है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा से हरे धनिए की पत्तियाँ और इसको मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे। ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो गई है सर्व होने के लिए। और आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार लग रही है और प्याज एकदम अच्छे से गल गए हैं और अंदर अंदर तक इनके एकदम ग्रेवी अच्छे से भर चुकी है। जैसे जैसे ये सब्ज़ी हल्की सी ठंडी होगी, ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये प्याज की सब्ज़ी का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें। Thank you.